पिछली रात भारतीय उपमहाद्वीप के आकाश में एक विरल दृश्य देखने को मिला है और यह विरल दृश्य चिंताजनक इसीलिए है क्योंकि Bhavishya Malika में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि जब भी ऐसा दृश्य दिखाई देगा तब कोई ना कोई बड़ा अनहोनी अवश्य होगा। मैं बात कर रहा हूं इंदु के बाद बिंदु का, यानी चंद्र के निकट एक तारा। सुनने में भले ही ये सामान्य लग रहा होगा, परंतु इसके कारण हाहाकार मच सकता है। और यदि संत गुरु अच्युतानंद जी की बात माने तो अब अंतिम धर्म युद्ध का शंखनाद बजने वाला है।
जय और पराजय का विचार छोड़ के कर्तव्य पर ध्यान दो, डर अपने आप दूर हो जाएगा।
आज पूरा विश्व अशांत है। क्रिश्चियन मेजोरिटी देश जैसे कि यूएस, यूके, जर्मनी इत्यादि पिछले 50 वर्षों से मुसलमानों को एक अस्त्र की तरह प्रयोग करते आ रहे हैं अन्य देशों को बर्बाद करने के लिए, और इनका सबसे बड़ा शिकार है भारत। लगातार आतंकी हमले हो रहे हैं। करोड़ों की संख्या में बांग्लादेशी एवं रोहिंग्या देश के अंदर घुसकर अनेकों अंचलों का डेमोग्राफी बदल रहे हैं, बारंबार सनातनियों का हत्या कर रहे हैं। फिर भी निकम्मी सरकार और हमारा निकम्मा सिस्टम इस पर तिल मात्र भी ध्यान नहीं देता। जिन हिंदुओं के नाम पर ये वोट लेते हैं, आज वही हिंदू संकट में हैं। फिर भी ये लोग केवल मीटिंग मीटिंग खेल रहे हैं। पंचसखाओं में श्रेष्ठ संत गुरु अच्युतानंद जी ने 600 वर्ष पूर्व ऐसे ही नहीं कहा था कि एक ऐसा समय आएगा जब भारत में हजारों लुंगी पहनने वालों के बीच मात्र एक तिलकधारी दिखाई देगा। 17 जुलाई 2024 की रात भारतीय उपमहाद्वीप के आकाश में इंदु के बाद बिंदु दृश्यमान हुआ है, जो कि सामान्य नहीं है बल्कि एक बड़े संकट का संकेत है। पंचसखाओं में से एक संत गुरु बलराम दास जी ने कहा था कि इंदु परे बिंदु देखिबु जेबे ठिकଣା स्थानटी होइब तेबे जबन निपात करी प्रसार चौदिग घोटी जीव अपार। अर्थ जब इंदु के बाद बिंदु दिखाई देगा तब असली लीला आरंभ होगा। इस्लाम में हड़कंप मच जाएगा क्योंकि अत्यधिक संख्या में उनका संहार होगा। इस भविष्यवाणी के अनुसार जब चंद्र के निकट एक तारा दिखाई देगा तब इस्लाम पर संकटों का बादल टूट कर गिरेगा। चंद्र के निकट एक तारा आज पहली बार दिखाई नहीं दे रहा, बल्कि 2022 से लेकर अभी तक अनेकों बार दिख चुका है। 2023 में जब बार बार इंदु के बाद बिंदु दिखाई दिया था तब इजराइल एवं मुस्लिम देशों के बीच भीषण युद्ध आरंभ हुआ था। 2024 के आरंभ में जब बार बार इंदु के बाद बिंदु दिखाई दिया था तब यूएस एवं यमन के बीच रेड सी में भीषण युद्ध आरंभ हुआ था। और यदि आज पुनर्वार ये दृश्य देखने को मिल रहा है, इसका मतलब कुछ बड़ा होने वाला है। पंचसखाओं में श्रेष्ठ संत गुरु अच्युतानंद जी ने कहा था कि भैरवी डाक होइब।
ଚନ୍ଦ୍ର ପରେ ତାରା ଉଇଁବ, ଅଜ୍ଞାନୀ ନିନ୍ଦୁକ ମରିବେ, ଖଚୁଆ ମିଛୁଆଟି ଯିବେ। अर्थ भैरवी का चित्कार सुनाई देगा, चंद्र के निकट एक तारा दिखाई देगा, तब निंदा करने वाले मरेंगे एवं झूठे लोग समाप्त हो जाएंगे। इसी 2024 में लगातार दो दिनों तक उड़ीसा में एक रहस्यमयी गर्जना सुनाई दिया था और साल के आरंभ से लेकर अभी तक बारंबार चंद्र के निकट एक तारा भी दिखाई दे रहा है। यानी गुरुदेव ने इस भविष्यवाणी में आज के कालखंड के विषय में ही कहा था। परंतु प्रश्न यह है कि यह संकट आखिर किस रूप में आएगा। पहले फॉलो या सब्सक्राइब कर लीजिए। अब मेरे बात को ध्यान पूर्वक सुनिए। वर्तमान के समय पर जो हो रहा है ये धर्म युद्ध है मेरे मित्र, जिसको यदि अनदेखा किया गया तो हाल वही होगा जैसे हमारे पूर्वजों का हुआ था। यानी तलवार की नोक पर धर्म बदलना पड़ जाएगा और हमारे बहन बेटियों को घर से उठा लिया जाएगा। आज खुलेआम जिहादी धमकी देते हैं, फिर भी उनके विरुद्ध कोई कार्रवाई नहीं होता। आज खुलेआम हिंदू बहुल्य अंचलों का डेमोग्राफी बदला जा रहा है, फिर भी उन पर कोई कार्रवाई नहीं होता। आज खुलेआम लव जिहाद चल रहा है, फिर भी उन पर कोई कार्रवाई नहीं होता। और जो गिने चुने सनातनी हिम्मत दिखाकर इसका विरोध करते हैं, उल्टा उन्हीं को जेल में डाल दिया जाता है और तो और बाकी के हिंदू उन्हीं को गाली देने लग जाते हैं। यदि अभी नहीं जागे तो वो आपसे आपका घर छीन लेंगे, आपसे आपका परिवार छीन लेंगे, आपसे आपका धर्म, आपका संस्कृति तक छीन लेंगे और चाहकर भी आप कुछ नहीं कर पाओगे, क्योंकि पूरा का पूरा सिस्टम उन्हीं के हाथों में है। और ऐसा नहीं कि ये सब होने वाला है, बल्कि इसका आरंभ कब का हो चुका है। वेस्ट बंगाल, दिल्ली, आसाम, झारखंड, एक के बाद एक राज्य इनका शिकार बनते जा रहे हैं। फिर भी हमारे नेता सबका साथ सबका विश्वास का बात करते हैं। प्रधानमंत्री मोदी पिछले 10 सालों से देश में सीएए कानून लगाने का प्रयास कर रहे हैं, परंतु सभी प्रयास विफल हो चुके हैं। सबसे पहले इसका नींव जम्मू कश्मीर एवं मणिपुर में रखा गया था। अनेकों इलीगल इमिग्रेंट्स को देश से बाहर भी कर दिया गया, परंतु उसके बाद क्या हुआ आप सबको पता है। आज पुनर्वार 2024 में उसी सीएए कानून को लगाने का प्रक्रिया आरंभ हो चुका है, परंतु क्या जिहादी इकोसिस्टम उन्हें ऐसा करने देगा? यानी जल्द ही भारत हिंसा के आग में जलने वाला है, जगह जगह पर दंगे होने वाले हैं और हर क्षेत्र में हिंदू भागते हुए नजर आएंगे। डरा नहीं रहा, सत्य वचन कह रहा हूँ। खून बहेगा, अनेकों परिवार समाप्त हो जाएंगे, परंतु उनका यह बलिदान व्यर्थ नहीं जाएगा, क्योंकि इतिहास साक्षी है। जब जब भारत के इस पवित्र भूमि पर संकट आया है, तब तब एक अवतार उसे सही करने के लिए अवश्य प्रकट हुए हैं और आज भी बिल्कुल वैसा ही होगा। इसी का प्रमाण देते हुए संत गुरु अच्युतानंद जी ने कहा था कि इंदु परे बिंदु देखिबु जेबे, कଳଙ୍କିର ଲୀଳା ଲାଗିବ ତେବେ।
अर्थ जब इंदु के बाद बिंदु दिखाई देगा तब kalki का लीला आरंभ होगा। वहीं पंच सखाओं में से एक संत गुरु शिशु अनंत जी ने कहा था कि इंदु परे बिंदु देखिबु जेबे चहटिब लीला उदय भावे, ठिकणा बेळ जे गुपते अछि संभळ नग्ରରେ प्रकाशी अछि। अर्थ जब इंदु के बाद बिंदु दिखाई देगा तब असली लीला आरंभ हो जाएगा, परंतु ये लीला गुप्त रूप से होगा, संभल नगर में प्रकाशित होगा। इन दोनों ही भविष्यवाणियों में समान बात कहा गया है कि जब चंद्र के निकट बारंबार एक तारा दिखाई देगा तब kalki अवतार गुप्त अवस्था में अपना लीला आरंभ करेंगे। ये लीला है म्लेच्छों के संहार का, ये लीला है अधर्मियों पर प्रहार का, ये लीला है धर्म की स्थापना का, ये लीला है कलयुग के अंत का। मैंने इस विषय पर अलग-अलग ग्रंथों में वर्णित तथ्यों का अनेकों सालों तक अत्यंत गहराई से अध्ययन किया है और जितना मुझे पता चला है उसके अनुसार 2013 से kalki अवतार का चेतना जागृत हुआ है, यानी उन्हें अपना असली कर्म स्मरण हुआ है और तब से लेकर अभी तक विश्व में बड़ा उथल-पुथल मचा हुआ है, चाहे वो प्राकृतिक आपदाएं हो या फिर युद्ध। अलग-अलग कारणों से अनेकों देश ऑलरेडी बर्बाद हो चुके हैं और बाकी के बचे कुचे देश बर्बाद होने के मार्ग पर हैं। इसी विनाश का सबसे बड़ा प्रमाण है बारंबार इंदु के बाद बिंदु का दिखना। अब इसे मानना या ना मानना आप पर निर्भर करता है, परंतु एक चीज कंफर्म है, बड़े संख्या में अधर्मियों का संहार। क्या आप बता सकते हैं कि भारत के कौन से राज्य में 50 लाख हिंदुओं का नाम वोटर लिस्ट से गायब कर दिया गया है? जल्दी से उत्तर कमेंट कर दीजिए, क्योंकि सही उत्तर देने वालों में से एक का नाम मैं कल के अध्याय में प्रकाशित करूंगा। पिछले अध्याय में मैंने पूछा था कि शिवा क्रेटर कौन से देश में उपस्थित है। सही उत्तर है भारत। विजेता है मेरे प्रभु। हमारे परिवार से जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप भी इस परिवार का हिस्सा बने, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एवं फॉलो करें ताकि सच हर घर तक पहुंच पाए। जय jagannath, जय पंचसखा, जय हिंद।